अगर आप भी एक अपने घर के अंदर खुबसूरत सी गेटलाइल लगाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी यूनिक गेटलाइट बताने जा रहा हूँ जो कि आपको किसी भी घर के अंदर देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि ये जो गेटलाइट है ये ना ही आपको एमजेट पे मिलने वाली है ना ही आपको ये फिलिप कार्ट पे मिलने वाली है ये gate light आपको कहां से मिलेगी, कैसी buy करनी है, कैसी ये gate light दिखती है और कितने price के अंदर ये मिलेगी, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा है लेकिन उसे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बर आये हैं तो चैनल को स्क्राइब करके घंटे पर आल नुट क्रेशन जरू किल कीजिए, ताकि हमारी आने वाली latest वीडियो है, वो आपको मिल सके सबसे पहले और यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी useful information मिल रही है, तो इस वीडियो का एक like जरू कर दीजिए तो चलते हैं आपने वीडियो पर, तो light का जो डबबा है वो हमें यहाँ पर receive हो गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह देखिए, आभी अभी मिला है, मैं post offices से लेकर आया हूँ, मेरे पास call आई थी, तो हम देखेंगे हमारी जो gate light है हमें कैसी receive होई है, तो चलिए, इसकी unboxing करते हैं, तो चलिए इसे हम unbox करके देख लेते हैं, कैसी हम यह मिलती है, वैसे मैं तो सोच रहा था कि काफी बड़ी मिलेंगी, पर इस डबबे के साब से मुझे लगता है साधी साधी चोटी होगी, क्योंकि इतने डबबे के अंदर दो तो चोटी आएंगी, बड़ अंबोक्सिंग की 1909 और ये प्रोटेक्ट है, तो चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं, और देखते हैं, कितनी बड़ी हमें ये मिली है, तो ये हमें यहाँ पर मिली है, देख सकते हैं, वैसे काफी सुन्दर है, अच्छी लग रही है, पर मैं तो आस्पेक्ट कर रहत साइड बड़ी होंगी, पर ये थोड़ी साइज में छोटी है, उतनी बड़ी नहीं है, जितनी में सोच रहा था, खैर वैसे ठीक है, यहाँ पर पीची लिखा हुआ है, चलिए, बाकी भी हम देख लेते हैं, इसको साइड में रखते हैं, दूसरी वाली हमें ये मिली है, य कोई भी टूट फूट वगरा नहीं है इसके उपर, काफिय अच्छी कंडिशन में रिशी होई है, वैसे तो काफी अच्छी है, ठीक है, गेट के उपर काफी अच्छी लगेगी, यहां से एक रबबड है, वह उसमें भी था, दूसरी में उसमें भी रबड था, तो काफी अच्छी है, प्लास्टिक की है, काच की नहीं है, प्लास्टिक की है, तुट्टी उटे की तो नहीं, अच्छी कंडिशन में काफी मजबूत है, तो चली, और चीज देख लेते हैं, क्या क्या चीज हमें मिली है, पन्य को साइड में कर देते हैं, और, यह चलो अच्छा हु यज हैंगी और यहां पर यह वाय दिये गए तो यह काफे अच्छा है मैं अच्छा काम कर रख एकर यहां पर पानी यहां पहलब इस नीची चले जाएगा यह ज़ produto दूसरी देखते हैं हमें हम हां यह ठीज भी फुट मैंने है कर टीशी भी परकार की और है और दो वाय है है यहाँ पर और होलूडर भी है यह ओल्डर ठाइता लगा है वह थोड़ा लूल सा लग रहा है अदेक्र ह कि हो यह ठोका सब्सक्राम कोई बात न्होंगत भальगाने वह वह अराम से लग दाएगा वैसे कोई तूट फूट तो नहीं है इसमें भी और कुछ है तो देख लेते हैं और कुछ है क्या इसके अंगर नहीं और तो कुछ भी नहीं है तो फाइनली इसको हम साइड में कर देते हैं और अपनी जो लाइट है उसको रखते हैं यहां पर यहाँ पर और यह और यह अब यह लगेंगी कैसे चलिए वो देख लेते हैं कैसे लगेंगी इनको यहाँ पर करके हमें डालना पड़ेगा और यहाँ पी इसे लग जाएगी हाँ सही है एकदम प्रफेक्ट है बिलकुल है यहा पे देख सकते हैं, बिलकुल बिलकुल कोई भीडान ब्रॉफेक्ट लिएर यहाँ पर लगवाई इन प्रफेक्ट लिए PS這些 चला जाएगा अंदर निण मैं सो चलता साथ पानी अंदर चला जाए पर पानी अंदर नहीं जाएगा नीचे ही जाएगा सीधा काफी अच्छे से बिल्कुल फिटिंग में है एक्दम तो चलिए दूसरी भी हम देख लेते हैं लगा के यह सही लगती है क्या ठीक है यह भी लगी बिल्कुल छी से से लगी होगी यहां हरे तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं यह जो गंटी है ऐसे दिखेंगी और ऐसे रखेंगे तो यह ऐसे दिखेंगी ठीक है तो चलिए इसके अंदर हम लट्टू भी लगा कि देख लिते हैं कैसे लगते हैं मैंने दो कलूल लट्टू भाए हैं फिलिप काट से वो डबार्ग आपको दिखा देता हूँ यह दिखेंगी यह अज रिषिव हैं दोनुचीजे आज रिषिव हुई थी तो यह भी मैंने अनबोक्स नहीं कि एह इसे में अनबॉक करेंगे और वह दोनों लट्टू इसमें लगा कि मैं आपको दिखाऊंगा कि जो कलर है वो कैसा दिखता है क्योंकि यह कलर लुट क्यों हैं तो वो भी मैं इस दोनों में आपको लगा के दिखाऊंगा तो चलिए ये भी देख लेते हैं कि तो यहां पर सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कि बिना लाइट के भी जो लाइट है काफी खुब शूर्थ लग रही है इस लाइट की क्वाल्टी भी काफी अच्छी है मैंने अच्छे सी चैक किया था तो इसकी क्वाल्टी भी काफी बहतर है काफी लंबी समय तक ही चलेंगी अगर आप इने मांगाते हैं इनका साइज भी काफी बड़ा है अगर आपके घर का जो गेट है वह आठ से दस पूट है तो बिलकुल परफेक्ट आपके लिए तो चली अब हम इनके अंदर लट्टू लगाके भी देख लेते हैं कि चसने के बाद यह आकिल कितनी खुझूद देखती हैं यह देखिए अगर आप एक नोर्मल नो वात का या फिर साथ वात का एलीडी बलब भी लगाते हैं तो यह आपको बेहदी खुझ सूरत नजर आएगे यह गेट लाइट लगने के बाद आपके घर की जो शो है वो सबसे खुबसूरत देखेगे इन लाइट को देखकर साथ परोसी भी आपसे जल सकते हैं तो चलिए अब हम कलर के अंदर भी देख लेते हैं यह कैसी हमें दिखती हैं तो देखिए अगर आप इनके अंदर कलर बलब यूज करते हैं तो यह आपके घर पर चार चार लगा देंगे और आपके परोसी तो जल जल के बिलकुल धेर ही हो जाएंगे यह देखिए ग्रीन कलर में भी कितनी ज़्यादा खुपसूरत यह दिखाई दे रही हैं यहाँ आप पिंक कलर में भी देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा खुपसूरत यह नजर आते हैं यह पर ग्रीन कलो में भी काफी सुंदर यह अपक दिखाई देरीन यहाँ पर दोस्तों आपको कैमरे के अंदर कुछ हलकी सी इस प्रकार से चस्पुझ सी यह करती हुई दिख रही होंगी लेकिन रील में यह चस्पुझ नहीं कर रही हैं यह कैमरे के इफेक्ट के कारण आपको नजर आ रहा है अगर आप इनको रियल में देखेंगे तो सच में आपका मन बिल्कुल लल्चा जाएगा इनको खरीदने के लिए और यह भी आपको बिल्कुल वाजिब दाउं के अंदर मिल रही है तो चलिए आपने यह गेट लाइट तो अच्छे से देखी लई है अब हम बात कर लेते हैं कि आपको इसे कहां से बाय करना है इसको बाय करने के लिए आपको electronics unboxing नाम की website पर जाना है जिसका link मैंने description में दिया हुआ है आप वहाँ पर जाकर इन्हें बाय कर सकते हैं क्योंकि मैंने जो यह light है यह वहीं से बाय की थी और यह जो website है यह एक पंजाब के वैक्ति हैं उनकी website है और वहीं से यह gate light आपके पास आती है I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको काफी अची लगी होगी हम ऐसी ही true unboxing की वीडियो आपके सामने लेकर आते रहते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लग रही है तो प्लीज इस वीडियो को एक like जरू कर दीजेगा तो चलिए जनाब देंगे ऐसी ही एक और नई वीडि के साथ तब तक के लिए जैन